हेलो प्यारे बच्चों, आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जैसा हमने आपसे वायदा किया था कि सक्सेस की जो चेन है हमारी, उसमें हम डिफरेंट काइंड ऑफ टॉपिक है वो डिस्कस करेंगे और उसी क्रम में हमारे पास एक टॉपिक आता है हैबिट या आदतें। यदि आदतों की बात करें तो आदत बेटा कंपाउंड इंटरेस्ट होती है। कंपाउंड इंटरेस्ट अब सभी जानते हो, चक्रवर्ती ब्याज। यदि ब्याज पर ब्याज लगता है तो उसको चक्रवर्ती ब्याज कहते हैं। ऐसे ही यदि आप अपनी आदतों को दिन प्रतिदिन सुधारते हो, आदतों को सुधारने का मतलब है कि आप अच्छी आदतें यदि ग्रहण करते हो, वो आदत कोई भी हो सकती है, स्टडी से रिलेटेड हो सकती है, खाने से रिलेटेड हो सकती है, जो हम रहते हैं उससे रिलेटेड हो सकती है, सभी से रिलेटेड वो आदतें हो सकती हैं। यदि हम वन परसेंट डेली अच्छी आदत ग्रहण करते हैं तो एक साल के अंदर तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर हम अपने आप में सैंतीस टाइम जो इम्प्रूवमेंट है वो देखते हैं। और यदि इसी का उल्टा लें कि यदि हम एक परसेंट डेली कोई नेगेटिव जो हैबिट है, नेगेटिव आदत है, उसको ग्रहण करते हैं तो हम बिलो द जीरो चले जाते हैं। किसी भी काम को स्टार्ट करने के लिए जो स्टार्ट होती है वो हम छोटी लेते हैं। कहीं भी एक बड़े स्टेप के साथ हम कोई भी सक्सेस अचीव नहीं कर सकते हैं। इनिशियल छोटा सा एग्जांपल लूं कि जैसे मान लीजिए हमें जयपुर से नई दिल्ली के लिए जाना है, प्लेन में बैठे हैं हम और प्लेन में बैठ के प्लेन जब अ, हवा में उड़ता है तो इनिशियल वो धरती से थोड़ा सा उठता है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन डिग्री चार डिग्री एंगल से है वो उठना स्टार्ट होता है और धीरे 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 पूरा हवा में चला जाता है। एकदम से तो जो है प्लेन हवा में नहीं उड़ता है, धीरे धीरे हर जो स्टेप है वो धीरे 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 इम्प्रूवमेंट दिखाता है। तो यही जो आदत है, या हम ये कह सकते हैं कि ये सभी जो आंकड़े हैं वो अच्छी आदतों द्वारा ग्रहण किए जा सकते हैं। किसी भी सक्सेसफुल आदमी की यदि हम हिस्ट्री देखें तो उसने रातों रात सक्सेस है वो नहीं कमाई है, ये छोटे-छोटे स्टेप्स का परिणाम होता है। हम अपनी आदतें जो हैं उनको धीरे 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 इम्प्रूव करना सीखें और डेफिनेट है कि एक साल में हम इतना चेंज हो जाएंगे जो हम पहले थे उससे सैंतीस गुना ज़्यादा चेंज हो जाएंगे। और बच्चों, अपनी आदतें जो हैं उनको अपना गर्व बनाइए, प्राइड बनाइए। जब कोई आदत आपका प्राइड बन जाएगी तो वो आपका मोटिवेशन बन जाएगा और जब आपको अंदर से मोटिवेशन आने लग गया, डेफिनेट है आप सक्सेस के नजदीक हो। Thank you.